रूस इंदिनों गुपचुप तरीके से ऐसा परमानू हतियार बना रहा है जोसे दुश्मनों के सैटलाइट पर हमला करने के लिए डिजाइन किया गया इस अंतरिक्ष में महीनों या वर्षों तक तैनाद भी किया जा सकता है अमेरिक अधिकारियों के मताबिक रूस एक नए प्रकार का परमानू हतियार विकसित कर रहा है इसे खास तोर पर दुश्मनों के सैटलाइट पर हमला करने के लिए डिजाइन किया गया है लॉंच होने के बाद ये कुछ वक्त के लिए अंतरिक्ष में रह सकता है जो हफते महीने या साल भी हो सकते है अगर रूस के इस नए हतियार में विस्पोर्ट किया जाता है तो ये प्रत्वी के सबसे करीब की कक्षा में वाजूद उपग्रहों पर काल बनका तूट पड़ेगा इसे प्रत्वी के नजदीक या दिक्तर उपग्रह नश्ट हो जाएंगे ये कॉंसेप्ट भली अजीब लगे लेकिन रूस के लिए मुश्किल नहीं वरतमान में रूस कमजोर पड़ता नज़र आ रहा है और वो भी इसे अच्छे तरीके से समझ रहा है उसका युकरेन के खिलाव दो हफ्तों के लिए शुरू किया गया युद्ध 31 महीने तक महुँच गया है इसके भरपाई के लिए रूस लंबे वक्त से उन उपग्रहों पर हमला करने की किशमता की तलाश कर रहा है जिन पर अमेरिकी से ना निर्भर करती है शुरू के बाद की अवधी के लिए इसके रूची खेर परमानू एंटी सैटलाइट हतियारों पर केंद्रित थी अलाकि अमेरिकी सैन ने उद्देशियों के लिए अज़ारों चोटे उबग्रहों को तैनात करके उन से जासूसी करने की कोशिश कर रहा है युक्रेन ने स्टार्लिंग के उपयोग के माध्यम से ऐसा प्रदर्शन किया जिसे सैन ने उद्देशियों के लिए विकसत नहीं किया गया इसी के जबाब में रूस ने परमानू सश्ष्ट्र एंटी सैटलाइट हतियारों में अपनी रूची को फिर से जिन्दा किया है अंतरिक्ष आधारित परमानू हतियारों का खत्रा सिर्फ ये नहीं है कि रूस वास्तों में उनका उपयोग कर सकता है ये भी एक अमेरिका जानता है कि रूस वास्तों में उनका उपयोग कर सकता है नतीज उतिन अमेरिका पुटीन के अंतरिक्ष परमानू हत्यारों पर हमला कर सकता है और इससे पहले कि वो बटन दबा सके ऐसे में हो सकता है कि ऐसी संभникаवना पुटीन को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी परमाणू हमले का आदेश बिने के लिए प्रोथ साहित कर सकती है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योज़ 24